हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं D LATEST INFO YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं जेकेएसएसबी के कुछ PYQ यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और आपके एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो आपके पूछे जा सकते हैं। तो जितने भी आपके अभी अपकमिंग एग्जाम है जैसे जूनियर असिस्टेंट्स और आने वाली न्यू रिक्रूटमेंट के लिए ये वीडियो आपकी इंपॉर्टेंट रहेगी। दोस्तों बात करें यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और एक्सपेक्टेड एमसीक्यू इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम्स के लिए रहेंगे। Junior assistants, forester, wild life, patwari, JKPSI and constable जो आपकी अपकमिंग वैकेंसीज है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो यहाँ पे उठाए गए हैं और जो एग्जाम पैटर्न जिस तरह का रहता है उसी हिसाब से देखते हुए यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे बनाए गए हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ यहाँ पे बढ़ते हैं। देख सकते हैं first question, in which year Kashmir was annexed by Maharaja Ranjit Singh. तो महाराजा रंजीत सिंह ने कश्मीर को कब यहाँ पे कॉन्कर किया था, अनेक्स किया था? तो यहाँ पे डेट्स यहाँ पे दिए गए हैं 1819, 1760, 1852 और 1720। जो मोस्टली आपके इस तरह के क्वेश्चन रहते हैं जो मेन मेन जैसे treaty of Amritsar, treaty of Lahore, जो मेन मेन डेट्स वाले क्वेश्चन है ये आपको जरूर यहाँ पे पढ़ के जाने हैं। तो यहाँ पे कश्मीर कब अनेक्स किया गया था, जो महाराजा रंजीत सिंह थे, आप सभी को पता ही होगा कि सिख एम्पायर के ये मोस्ट पावरफुल रूलर जो है यहाँ पे माने जाते हैं। तो इसका जो आंसर रहेगा वो आपका 1819 रहेगा। आप अपने जो क्वेश्चन है, अपने क्वेश्चन के जो आंसर है वो कमेंट बॉक्स में भी कर सकते हैं और अपने ऐसे भी वीडियो को पॉज करके आप जो है यहाँ पे अपने क्वेश्चन को आंसर दे सकते हैं। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ यहाँ पे बढ़ते हैं। Duration of legislative assembly of Jammu and Kashmir given under which section of Jammu and Kashmir reorganisation act. आप सभी को पता ही है 2019 में जम्मू एंड कश्मीर का रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था। तो यहाँ पे ड्यूरेशन दी गई है लेजिस्लेटिव असेंबली की जम्मू एंड कश्मीर की, वो किस सेक्शन में यहाँ पे दी गई है। तो सेक्शन आपके पास गिवन है, देख सकते हैं सेक्शन 9, सेक्शन 11, सेक्शन 12 या फिर सेक्शन 17। तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों वो आपका डी पार्ट सेक्शन 17 इसका करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे रहेगा। थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The Akhnoor fort was built by dash in 1802। तो किसने अखनूर फोर्ट को यहाँ पे बिल्ट किया था? तो ऑप्शन आपके यहाँ पे प्रोवाइडेड है महाराजा गुलाब सिंह, राजा आलम सिंह, राजा अमर सिंह या फिर राजा भीमदेव। तो उसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों वो आपका बी पार्ट रहेगा, राजा आलम सिंह के द्वारा ये अखनूर फोर्ट है उसको यहाँ पे बिल्ड किया गया था। क्वेश्चन नंबर 4 देख सकते हैं, who ruled Srinagar till the Britisher Raj came to India. यानी कि ब्रिटिशर्स के आने से पहले जो है श्रीनगर पे किसका रूल था? आप सभी को पता है कि डोगरा डायनेस्टी थी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करें तो सिख्स ने जो है रूल किया था, तो इसका डी पार्ट जो है यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा, ब्रिटिशर्स से पहले सिख रूल यहाँ पे था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करें, यहाँ पे देख सकते हैं the ancient Greeks had referred which of the following river in Jammu and Kashmir as Hydaspes. यानी कि जो एंशिएंट ग्रीक्स थे तो उन्होंने जे एंड के के किस रिवर को यहाँ पे ये बोला था कि ये हाइडस पास इसका नाम दिया था। तो ऑप्शन यहाँ पे दे सकते हैं झेलम, चिनाब, तवी या फिर इंडस। तो यहाँ पे आप सभी को पता ही है इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो आपका झेलम रहेगा। झेलम को यहाँ पे वितास्ता भी कहा, कहा जाता है दोस्तों। और चिनाब की बात करें तो चंद्रभागा कहा जाता है। तवी की बात करें तो यह कैलाश कुंड से ओरिजिनेट होती है। आप सभी को पता ही है कि ये जम्मू को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है। और इंडस की बात करें तो सिंधु रिवर भी इसको यहाँ पे दोस्तों आप कह सकते हो। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ये ए पार्ट झेलम रहेगा, हाइडपासिस। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, in which organisation conduct the decennial census, यानी कि जो आपका दस साल का सेंसस यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाता है तो वो किस किसके द्वारा यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा, B ministry of home affairs के द्वारा, या फिर इलेक्शन कमीशन के द्वारा, या फिर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। तो इसका जो दोस्तों जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स रहेगा। तो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के द्वारा ही जो हमारा डेसीनियल सेंसस है वो यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ यहाँ पे बढ़ते हैं, which river is also known as sorrow of Bihar. Sorrow of Bihar यानी कि शोक कहा जाता है बिहार का, ये इसलिए क्योंकि यहाँ पे काफ़ी फ्लडिंग देखने को मिलती है इस रिवर के द्वारा। तो कौन सी वो रिवर है, ऑप्शन आपके गिवन है, गंगा है, दामोदर है, चंबल है या नन ऑफ these. तो आप यहाँ पे अपना आंसर दे सकते हैं। जो इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो दोस्तों आपका नन ऑफ these रहेगा। कुछ इस तरह के क्वेश्चन भी डाले जाते हैं जो आपको कंफ्यूज करने के लिए डाले जाते हैं। मेनली इसका जो आंसर है वो कोसी रिवर रहेगा, जो कि सोरो ऑफ इसको कहा जाता है। बाकी ये गंगा सबसे लॉन्गेस्ट रिवर आप यहाँ पे कह सकते हो, फिर उसके बाद दामोदर, फिर उसके बाद चंबल रिवर भी यहाँ पे आप देख सकते हो। तो मोस्टली जो इसका आंसर था वो नन ऑफ this था, इस इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, system software act as a bridge between hardware and dash software. तो इसका क्या आंसर रहेगा? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर किस तरह ब्रिज जो है एक्ट करता है, ये बिटवीन हार्डवेयर एंड किस तरह के सॉफ्टवेयर में ये जो है ब्रिज एक्ट करता है। तो ऑप्शन आपके गिवन है मैनेजमेंट, प्रोसेसिंग, यूटिलिटी या फिर एप्लीकेशन। तो डी पार्ट इसका एप्लीकेशन जो है करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे दोस्तों देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरह यहाँ पे बढ़ते हैं जो कि क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की बात करें तो which key on Windows keyboard sets to full screen mode in most browsers. कौन सी की को यहाँ पे प्रेस करें जिसकी मदद से हमें फुल स्क्रीन मोड काफ़ी ब्राउजर्स में देखने को मिलता है। एज बात करें तो एज कंपेयर टू विंडोज़ में, तो ऑप्शन आपके गिवन है F one, F ten, F eleven या फिर एफ ट्वेल्व। तो इसका जो दोस्तों करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो आपका सी पार्ट रहेगा, एफ इलेवन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ यहाँ पे बढ़ते हैं, which of the following is not a secondary storage device, इनमें से नहीं है। ऑप्शन देख सकते हैं hard disk drive, solid state drive, RAM या फिर यूएसबी फ्लैश ड्राइव। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो आपका सी पार्ट रहेगा, RAM is not a secondary storage device.
चलिए इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि मॉडर्न हिस्ट्री का यहाँ पे क्वेश्चन हमें देखने को मिल रहा है। Arrange the following in chronological order आपका पूछा गया है, पुराने से न्यू तक, यानी कि ओल्डेस्ट टू न्यूएस्ट। यहाँ पे कुछ मूवमेंट्स आपको यहाँ पे गिवन है, तो इनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको लगाना है। तो इसके लिए मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, मैं आपको सीधा ऑप्शन आपको बता देता हूँ कौन सा ऑप्शन इसका करेक्ट है। तो डी पार्ट जो है इसका करेक्ट ऑप्शन रहेगा, यानी कि ए बी डी सी। पहले स्वदेशी मूवमेंट आएगा, फिर उसके बाद नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आएगा, फिर आपकी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट आएगा, फिर लास्ट में आपकी क्विट इंडिया मूवमेंट आपकी जहाँ पे लास्ट में देखने को मिलेगी, जिसमें आपका do or die का नारा भी यहाँ पे दिया गया था। और उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ बढ़ते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में यहाँ पे पूछा गया है inventor of W W W, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब को किसने इन्वेंट यहाँ पे किया था। तो ऑप्शन आपके दिए गए हैं Bill Gates, Lee and Fong, Tim Berners Lee और टॉम बर्नर्स ली। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो आपका सी पार्ट रहेगा, टिम बर्नर्स ली। और ये जो टॉम है ये सिर्फ एक कन्फ्यूज़न के लिए डाला गया है, काफ़ी बच्चे इसको भी टिक कर देंगे, तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो थर्टीन क्वेश्चन की बात की जाए, recently which city becomes India first UNESCO city of literature. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये करंट अफेयर का ही क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपकी सिटीज़ दी गई हैं किसको यहाँ पे जोड़ा गया है first UNESCO city of literature में, तो देख सकते हैं कि सूरत ऑप्शन में है, इंदौर है, कोझीकोड और उधमपुर। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन रहेगा वो दोस्तों आपका कोझीकोड रहेगा, सी पार्ट। कोझीकोड कहाँ पे देखने को मिलता है, तो ये केरला, केरला में आपको देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की बात करें, इंग्लिश का क्वेश्चन है, railway tracks runs dash the river. Option देख सकते हैं ओवर, ऑन, अवर्स या फिर अक्रॉस। तो ये काफ़ी आसान क्वेश्चन है, डी अक्रॉस द रिवर जो है इसका सही आंसर आएगा। उसके बाद दोस्तों फिफ्टीन क्वेश्चन की बात करें, ये भी इंग्लिश का क्वेश्चन है, इंग्लिश काफ़ी ईजी पूछी जाती है JKSSB में। Dash light comes from the sun, इसमें कौन सा आर्टिकल यूज़ होगा, तो ऑप्शन आपके दिए गए हैं ए एंड द और नो आर्टिकल। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो आपका डी पार्ट रहेगा, यानी कि नो आर्टिकल। सिक्सटीन क्वेश्चन की बात करें, यो यहाँ पे पूछा गया है, Bokaro steel plant was constructed with collaboration of, जो बोकारो स्टील प्लांट है ये किसकी हेल्प से कंस्ट्रक्ट किया गया है, यूएसए, जर्मनी, रशिया या फिर ब्रिटेन। तो इसका जो सही आंसर रहेगा वो दोस्तों आपका सी पार्ट रहेगा, जो रशिया की हेल्प से है ये बोकारो स्टील प्लांट जो है इसको यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया गया है। नेक्स्ट एटीन क्वेश्चन की बात करें, the oldest oil field in India, तो कौन सी आपकी ऑयल रिफाइनरी देखने को मिलती है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि बॉम्बे हाई महाराष्ट्र या फिर अंकलेश्वर गुजरात, नवगाम गुजरात या फिर डिगबोई असम। तो इसका जो आंसर रहेगा वो आपका डी पार्ट रहेगा, डिगबोई असम जो है is the oldest oil field in India. उसके बाद दोस्तों नाइनटीन क्वेश्चन की बात करें, which of the following is the highest mountain range in Jammu and Kashmir. Highest mountain range कौन सी है, सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर की यहाँ पे पूछी गई है। तो ज़ंस्कार जेड आएगा यहाँ पे, नंगा पर्वत, नुनकुंड रेंज या फिर अमरनाथ माउंटेन। तो उसका जो सही आंसर रहेगा वो दोस्तों आपका बी पार्ट रहेगा, नंगा पर्वत। लास्ट क्वेश्चन की बात करें, which is the term use for a single slide in a PowerPoint presentation. कौन सी टर्म यहाँ पे यूज़ की जाती है सिंगल स्लाइड में जो कि पावर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाने के लिए। तो इसका जो सही आंसर रहेगा दोस्तों वो आपका सी पार्ट रहेगा, slide. Slide is used for the single slide in a PowerPoint presentation. तो ये कुछ क्वेश्चन थे जो दोस्तों यहाँ पे थे। और आपको मॉक टेस्ट कैसा लगा? अगर इस पे काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आता है तो हम आपके लिए और यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लाने की कोशिश करेंगे। और एग्ज़ाम पैटर्न कैसा है वो भी आप मुझे सजेस्ट कीजिएगा यहाँ पे कमेंट बॉक्स में। और दोस्तों यहाँ पे ये पूरी पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में देखने को मिल जाएगी। तो ये सभी के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा और कौन कौन से टॉपिक्स इसमें ऐड करने की ज़रूरत है वो भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों बस यही था हमारा आज का वीडियो।